दोस्तों, क्या हम MS paint में 3D painting कर सकते हैं? यस, कर सकते हैं। पहले दोस्तों, MS paint के अंदर हम 3D text किस प्रकार लिखें या 3D boxes किस प्रकार बनाएं वो इस वीडियो में सीखेंगे। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, आपके बहुत काम आएगा। और हाँ, एक रिक्वेस्ट है, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और यदि पहली बार आप हमारा वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
3D text बनाने के लिए सबसे पहले तो हमको टेक्स्ट लेना होगा, है ना। टेक्स्ट ले लेते हैं। यहाँ पे हम टेक्स्ट चुनेंगे, कोई भी टेक्स्ट हम लिख लेते हैं। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ CG। Okay, colour change करना चाहें इसका कलर ले लेते हैं रेड और बाहर क्लियर कर दिया। अब खाली हमने सिलेक्शन लेना है और सिलेक्शन के अंदर ये नीचे ड्रॉप डाउन से आप क्लिक करोगे तो नीचे मिलेगा आपको ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन, इसको सिलेक्ट कर लेंगे। इसको फिर हम यूं अपने माउस से ड्रैग करेंगे। सिलेक्ट कर लिया। अपने कीबोर्ड से शिफ्ट बटन को प्रेस करेंगे और माउस के लेफ्ट क्लिक से इसको पकड़ेंगे और हल्का सा नीचे यूं ड्रैग कर देंगे। तो आप देख रहे हैं कितना अच्छा हमारा यहाँ पे 3D text उभर के आया। या फिर हम शिफ्ट के साथ फिर से इसको पकड़ेंगे और फिर थोड़ा सा इधर खींचेंगे तो ये इधर को बड़ा अच्छा 3D text उभरेगा। इसमें एक चीज़ का खास ध्यान रहे दोस्तों कि ये सभी फॉन्ट्स के ऊपर इस तरह का 3D नहीं बनाएगा। ये कुछ ही फॉन्ट होते हैं, कुछ फॉन्ट ऐसे होंगे कि ये डार्क होके नजर आएगा तो यहाँ पे शैडो नहीं बन पाएगी। ठीक है, अब बनाते हैं हम 3D boxes. अगर हमने 3D box बनाना है तो किस प्रकार बनाएंगे फ्रेंड्स? कोई भी लाइट कलर उठा के और यहाँ पे एक ट्रायंगल बना लें। मैं बताता हूँ, अभी आपको बता रहा हूँ। हमने ये ट्रायंगल ले लिया और ये ट्रायंगल यहाँ पे बना दिया। ठीक है, ध्यान रहे लाइन है बारीक हो, ज़्यादा बारीक हो गई अगर नज़र नहीं आती थोड़ा सा इसको और थिक कर सकते हैं। ट्रायंगल बन गया, इसको हम फ्लिप कर लेंगे वर्टिकल। अब जो ये पॉइंट आ गया हमारा, इस पॉइंट से हम एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे एक सिंपली डिस्टेंस पे। ये इस डिस्टेंस पे मैंने लाइन ड्रॉ कर दी। एक लाइन यहाँ से ड्रॉ कर लेते इतनी डिस्टेंस से, एक और लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लेते इतनी डिस्टेंस पे, और एक इधर से फिर से ड्रॉ कर लेते हैं उतने डिस्टेंस पे। ये जो लाइन है इनको भी हम थोड़ा सा बाहर निकाल लें ताकि आपको और थोड़ा सा समझ में आ जाए। फिलहाल आपको समझ में नहीं आ रहा होगा ये क्या बन गया।
अब देखो मैं बताता हूँ क्या बन गया। ये हमारा ऊपर का बॉक्स बन गया। कोई भी कलर उठाएंगे, इससे दूसरा अपोजिट कलर, और हम यहाँ पे एक लाइन बना देते हैं। यहाँ पे एक लाइन बना लेंगे, यहाँ पे एक लाइन बना देंगे। ये थोड़ी सी टेढ़ी हो गई, अब नजर आ रहा है। आ गया होगा अब तो नजर हमारा 3D box कि हम किस प्रकार बनाएं। हो गया। अब फिल विद कलर लेंगे, वाइट कलर लेंगे और इन लाइनों में हम डाल देंगे। फिट। अब सिर्फ हमारा बॉक्स यहाँ पे रह जाएगा। तो हम आसानी से 3D box भी यहाँ पे बना सकते हैं। अच्छी ट्रिक थी।
I hope video आपको जरूर अच्छा लगा होगा। हमें कमेंट्स में बताइए, हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, हमें लाइक कीजिए और यदि पहली बार आप हमारे वीडियो देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।